नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है इस वीडियो में बड़ी मज़िदार वीडियो है यह वीडियो है सम्मंदित इसराइल और जिनुस से इसराइल एक बहुत चोटा सा देश है फिर भी पूरी दुनिया में काफी सकती शाली है इसका क्या कारण है इस पर बात करने वाले ह मेंने नाम है सुनील चौधरी, मैं हूँ डिजीटल सक्सेस कोच अगर आप डिजीटल दुनिया में सफल होना चाहते हैं तो मेरा एक छोटा सा फ्री कोर्स है जो आप डिस्क्रिप्शन में जाकर लिंक पर क्लिक करके ले सकते हैं तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों इस वीडियो बाई इसराइल एक बहुत छोटा सा देश है जो की दुनिया के मैप पर दिखाई भी नहीं देता है उसे जून करना परता है तब जाके सौझ में आता है इसराइल क्या है इसे पूरी दुनिया का एक छलका टाइप का है इसराइल इतना छोटा देश है इसराइल बट जीउस जो है यहुदी यहुदी लोग हैं पूरी दुनिया पर राज कर रहे हैं और ये बात मुझे भी नहीं पता थी मैंने सुते हैं मुझे नहीं पता थी तो मैं आपको भी बता दू राइट इस वेरी वेरी इंपोर्टेंट कि पूरी दुनिया पर यहुदियों का क्या राज है यह आपको इस वीडियो के मात्यम से पता चलेगा अगर आपको वीडियो लगे कुछ भी लगे नया चीज अच्छी लगे तो कमेंट करके जरू बताना राइट बिल्कुल सिंपल वासा में यह वीडियो तो इसराइल is a small country बहुत छोटा देश है इसराइल बट जियूज यहुदी लोग पूरी दुनिया पर राज कर रहे हैं तो यह आपर हमें लिस्ट लेकर आए हूँ आपके लिए उन यहुदीयों की उन जियूज की जो पूरी दुनिया पर एक strong influence रखते हैं strong position उनकी रखती है और आपको यह भी पता होगा कि जैसे ही इसराइल का और गाजा पट्टी पलिस्तिन का जो युद्ध शुरू हुआ है इसमें अमेरिका के दो बड़े जाहाज आ चुके हैं और जो समुद्र में खड़े हैं एक भूमद्य सागर में खड़ा है और एक इदर साओधी अरब के पास जो सागर है उसमें भी जाहाज खड़ा है तो आपको चुल्ड मची कि वो इसराइल जैसे छोटे देश की इतनी हेल्प करने के लिए तैयार हो जाए और सिर्फ अमेरिका नहीं यूरोप के बहुत बड़े बड़े प्रोग्रेसिव कंट्रीज या फिर पूरी दुनिया के प्रोग्रेसिव कंट्रीज इसराइल के साथ खड़े उसका रीजन क्या है उस रीजन के बारे में आप जब इस वीडियो को देखेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा कि ऐसा क्या है इसराइल के पास जो पूरी दुनिया के सारे प्रोग्रेसिव कंट्रीज इस्राइल के साथ खड़ें तो देखिए ये है इस्राइल के पास ये जो मैंने कुछ आदमियों की लिस्ट ने का ली है ये इस्राइल के पास है जिसकी बज़े से पूरी दुनिया इस्राइल से पंगा नहीं लेती बलकि इस्राइल का साथ देती है नमबर वन आप जानते हैं इनको अगर आप जानते नहीं है तो भी कोई बात नहीं आप समझ लिजिए यह है लेरी एलिसन बहुत बड़े एंटरपनियूर है औरेकल कंपनी का नाम सुनाओगा आपने उसके मालिक है औरेकल कंपनी हमने कई बार सुना है पिछले 15-20 साल में C++ प्लस सीगलो, कोडिंग सीगलो, C++ सीगलो, औरेकल का सॉफट्वेयर, औरेकल का फलाना निमकाना तो वह जो औरेकल पूरे दुनिया में अपनी इंडस्ट्री में राज करता है उसके मालिक है लेरी एलिसन और इनकी संपति है एक सो तीन बिलियन डॉलर्स एक सो तीन बिलि जाती है गूगल, गूगल के फाउंडर है वह या, लेरी पेज, ये भी यहूदी है, जीव्स, लेरी एलिसन भी यहूदी, और ये गूगल पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा स्ट्रॉंग सर्च इंजन, दूसरा कोई आसपास बठकता ही नहीं है, उसके फाउंडर, य यह हैं स्टीब बालमर, आप कहेंगे यह कौन से खेत की मूली है, जी हाँ, आपने नाम सुना होगा माइक्रो सॉफ्ट का, अब जैसी माइक्रो सॉफ्ट का नाम आएगा, तो आप सोचो के भीया, वो तो बिल गेट्स का है, स्टीब बालमर का क्या लेने देना है, तो वो माइक्रो सॉफ्ट में जो मोटा पैसा लगा हुआ है, वो स्टीब बालमर का लगा हुआ है, अब सोचो, माइक्रो सॉफ्ट का एक बड़ा मालिक स्टीब बालमर है, और यह उस कंपनी के बहुत सारों तक सी यू भी रहे, तो माइक्रो सॉफ्ट पर इनका कप जाए, माइक के दो मालिक हैं वो भी यहुदी है माइकल ब्लूमबर्ग इनकी संपती है 77 बिलियंड डॉलर्स उसके बाद आते हैं माइकल डेल इनका आपको अंदादा हो गया हुआ यह क्या है हम डेल के लैप्टॉप इस्तमाल करते हैं डेल के कंप्यूटर्स डेल के सॉफ्ट्वियर्स डेल के बहुत बड़े बड़े सिस्टम्स हमारी बड़ी बड़ी कंपनी इस्तमाल करती हैं डेल के मालिक हैं माइकल डेल इनके सरनेम से इनका बिजनिस सलता है 52 बिलियंड डॉलर्स के मालिक हैं यहुदी हैं जीउज हैं इसराइल से कनेक्टिड हैं और यह मार्क भीया मार फेक टाट हम फेस्बुक में उसे रहते हैं यहुदी हैं मार्ग जकरबर्ग 42 बियंड डॉर की इनकी व्यक्तिगत संपत्ती है इसके बाद लेन गलाव्टनिक इनकी संपत्ती है saud till बिलियंड डॉलर उसके बाद आते में एलन वbek इंपर इनकी संपत्ती है 30 billion dollars ये लोग दुनिया के अलग-अलग कोने में बैठके बड़ा बिजनिस कर रहे हैं अब देखो Google Facebook, Dell अमेरिका में बैठकर बिजनिस करते हैं यानि अमेरिका की बहुत बड़ी economy के उपर इनका कबजा है अब अमेरिका इनकी बात नहीं सुनेगा, आपने जंगी जहाद नहीं बेज़ेगा तो ये क्या कहेंगे? कि हम अमेरिका से उठके इंडिया में बैठ जाएँगे, अफरिका में बैठ जाएँगे हम तो इसरैल में बैठ जाएँगे पूरी दुनिया को पूरी दुनिया को आर्थिक रूप से कंट्रोल करता है इसराइल देश में जो इनोवेशन होती है जो अविश्कार होते हैं वो नेक्स्ट लेवल के होते हैं आजकल पूरी दुनिया में एक हला चलता है चिप चिप एक चिप जो होती है software के अंदर दो latest chip ह इंटेल के प्रोसेसर सों फलाने निम्काना कुछ भी हो उसके अंदर जो latest chip है वो इसराइल की है latest agriculture के जो method है वो इसराइल की है latest जो weapons है बनाने की जो तकनिक है वो इसराइल की है इसकी बज़े से इसराइल बहुत जादा मजबूत है हमारे देश की जनसंक्या भारत देश क जनसंक्या 140 करोड से जादा है इनके जनसंक्या एक करोड से भी कम है हमारे या की economy सवा तीन ट्रिलियन डॉलर है इनके यह की economy सवा ट्रिलियन डॉलर है यानि यह हमसे 140 गुना कम है और इनकी जो economy यह बस हमसे तीन गुना कम है बस यानि हम इनसे सर्फ तीन गुना जादा है पैसे के मामले में और हमारे पास लोग कितने जादा है 140 इनकी भूमी बहुत कम है 20,000 hectare हमारी कितनी है 32,000,000 hectare तब भी इनके यहाँ ज़्यादा पैदावार होती है इनके यहाँ ज़्यादा सभी लोग नई पिसले 7-8 दिनों में मैं देख रहा हूँ मैंने सोचा आपके साथ भी शेयर की जाए अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज कमेंट करके बताईएगा कौन सी बात आपको एकदम नहीं पता चली है शेयर कर दीजेगा वीडियो को और डिजिटल मार्केटिंग कोर्स अ